हेलो स्टुडेंट्स आज हम जो पढ़ रहे हैं वो है आपकी वाक्षीट नमबर 23 जो की डी ओई की आपकी साइन्स की नाइंथ क्लास की वरक्षीट है और यह वरक्षीट है दफंडमेंडल यूनिट ऑफ लाइफ पर और इसके अंदर हम बेसिकली पेटा किसके बात कर रहे ह हम सेल की बात कर रहे हैं हम सेल के पार्ट की बात कर रहे हैं उसका एक पार्ट हम यह देख रहे हैं हमने एक सेल लिया और उसको जूम किया उसको बढ़ा करके माइक्रोस्कोप में देखा तो हमें सेल का न्यूक्लियस कुछ इस तरह से दिखाई दिया इस न्यूक्लियस के अंदर सारी में हमें कुछ thread like structure दिखाई दे रहा है यह आपका chromatin है उसके आस पास हमें pipe दिखाई दे रहे हैं दिखाई दे रहे हैं और यह कुछ ट्यूब है जिनकी boundary अलग कलर किया और इधर boundary black color की है अब यह जो black color की है इसको भी मैंने जूम करके देख रहे हैं यह ब्लाक कलर की पूरी सको यह regular सी कोई smooth सी मुझे लग नहीं रहे है इसके ओपर मुझे black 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 दोट दिखाई दे रहे हैं दिखाई दे रहे हैं सब को अच्छा तो यह जो डोट है इनका नाम है राइबुसों ठीक है यह जो ट्यूब्स हैं इन ट्यूब्स को बोलते हैं आपकी आज हम उसी की बात करें तो ग्यान अपनी दीदी से पूछ रहा है जे ग्यासा दे दे हैं हाओ डास्मी कैसा दिखाई देता है और एक सेल में एक सेल में इसका फंक्शन होता गया है काम क्या करता है तो दीदी आंसर देती है ग्यान एंडोप्लास्मिक रेटिकूलम और ए आर इसे लाज नेटवर्क और मेंब्रेन बाउन ट्यूब्स यह एक बहुत बड़ा नेटवर्क है जो पूरा फैला हुआ है कहां पर काफी सारा फैला हुआ है देखो कितना सारा अगर इतनी छोटी सी एक सेल होती है तो उसके इंदर कितनी सारी जगह यह ट्यूब्स पहल हुए है तो यह लाज नेटवर्क है ओफ मेंब्रेन बाउन ट्यूब्स मतलब ट्यूब्स है उनके उपर मेंब्रेन है जैसे आपके घर में पाइप है राइट पाइप की बाहर की कवर होती है और शीट्स विच लोक लाइक लॉग endoplasmic E and reticulum मतलब R and smooth endoplasmic reticulum जिसको हम बोलेंगे SER, अब हम short में बात करेंगे ER, RER और SER की, चलिए, RER जो की है आपकी rough endoplasmic reticulum has rough surface, इसकी surface rough है, हमें दिखाई दे लिया, हमने जब इसको देखा तो इसके पर छोटी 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 दोट दिख लिया है, तो यह rough है, इसका मतलब ठीक है, has rough surface in appearance because it has small particles, इसके पर छोटी छोटी डोट लगी है, छोटी छोटी पार्टीकल से, इनको कहेंगे ribosomes attached to it, ribosomes are the manufacturing sites of protein in a cell, basically जो ribosomes यह जो black color की डोट दिखाई दे रही है, यहीं पर बनता है, एक cell का protein, okay किसी cell में protein, जैसे हमें सब कुछ चाहिए खाने के लिए, सारे ही हमें main चीज़े चाहिए, like हमें protein चाहिए, vitamin चाहिए, ऐसी protein का manufacturing किसी cell के अंदर कहां होगा, ribosomes में बनता है, RER, rough membrane is connected with the outer nuclear membrane, यह जो RER है, यह देखो बिल्कुल connected है, आपको दिखाई दे रहा होगा, यह किस की membrane से connected है, very good, nucleus की membrane से यह connected होती है, okay, we know that all necessary information for the synthesis of the proteins are present in the nucleus, अब बेसिकली ब्रेन तो किसी cell का है, nucleus, अब nucleus ही उसी direction देगा, कौन सा protein कब बनना है, ठीक है, we know that all necessary information for the synthesis of the protein are present in the nucleus on DNA, nucleus के अंदर जो DNA है, वो ही information देगा, whenever any type of the protein is required by the cell, these information are carried out by RNA to the ribosomes, जब भी कोई special type का protein चाहिए cell को, तो क्या करेगा, सबसे पहले, DNA बताएगा को मुझे special type चाहिए, फिर RNA उस information को लेके जाएगा, और कहां लेके जाएगा, ribosomes के पास, और ribosomes which manufacture the required protein on the basis of such information for the cell, these proteins are sent to various places in the cell by RER, उसके बाद ये सारी proteins दिये जाते हैं, जो बन गए आपके, protein बन गए, उसके बाद, these proteins are sent to various places in the cell by RER, RER जब इनका manufacturing कर लेता है, तो वो फिर cell के पास जहां जहां protein की ज़रुवत है, वहां भेज देता है, चलिए, next है आपका S.E.R. Smooth endoplasmic reticuline membrane does not have ribosomes on it, इसके ओपर कोई ribosomes नहीं है, इसलिए इसकी boundary को ब्लैक कलर की dotted नहीं दिखाई हुई, सबको दिखाई दे रहा है, बिल्कुल पास में जो थी, वो थी आपकी RER, अब जो इधर tubes पड़ी हुई है, ये हैं, आपकी S.E.R. इनके आपर कोई भी ribosomes नहीं है, S.E.R. produces fats, lipids molecules that are important for the cell functions, अब ये देते हैं, fats और lipids, ठीक है, चलिए, some proteins and lipids molecules help in building the cell membrane during cell division, जब cell division होता है, बिटा, एक cell से two cells बनती है, है न, reproduction के time, उस time क्या होता है, ये information के cell की कैसे protein होगी, कैसे बनेगा वो cell, उसकी cell membrane कैसी होगी, ये कौन देगा, ये S.E.R. देती है, S.E.R. बनाती है, उसकी cell membrane, this process is called membrane biogenesis, तो S.E.R. mainly काम कर दी है, आपका membrane biogenesis, मतलब कुछ protein, कुछ lipids जो बना रही है, S.E.R. वो किस लिए बना रही है, वो cell membrane बनाने के लिए बना रही है, और कब बनेंगी है cell membrane, जब new cell बनेगी, this production of membranes is driven by endoplasmic reticulum, चलो, S.E.R. also provides surface for certain biochemical activities in the cell, कुछ अलग तरहां की biochemical activities जो होती रहती है cell के अंदर, उसके लिए भी main surface देती है, कि यहां हो जाए, ठीक है, in the liver cell of vertebrate, हमारी cell, हम भी vertebrates हैं पिटा, हमारे अपना समझे लो, liver cell जो है, हमारी animal having backbone, उनको vertebrates कहते हैं, जिनके पास vertebra होती है, पते हैं, यह सबको ठीक है, तो जिनके पास भी read की हड़ी होती है, backbone होती है, उनके अंदर जो liver cell है, उसकी बात कह रहे है, SCR plays a crucial role in detoxifying many poisons and drugs, हमारी liver का काम क्या होता है, basically, बिटा, detoxification का होता है, liver खराब हो जाता है, damage हो जाता है, तो क्या होता है, कि हमारी body में poison, drugs का भड़ता जाता है, कोई भी हमने liver infected होने से क्या होता है, basically, हाँ, jaundice हो जाता है, very good, तो liver का काम है, detoxify करना, जो भी poison या कुछ भी हमारी शरीर में बन रहा है, उसको खतम करना, तो वो कौन काम कर रहा है, वो SER ही करती है, smooth endoplasmic reticulum, right, endoplasmic reticulum also serves as channel for the transport of material between various reasons of cytoplasm, और between the cytoplasm and the nucleus, ठीक है, देखो, यह tube-like structure है, उपर चलते हैं एक बाद, यह tube-like structure है, और इसके अंदर से कुछ material जो है, वो अंदर और बाहर, मतलब यहाँ cell के अंदर ही, बहुत सारी चीजें इन्हीं tubes के दुआरा, इधर उधर जाती है, clearly समझ गए वाली बाद, तो यह serves as a channel, यह बीच में channel है, जो transport करते हैं material को various reasons of cytoplasm, और between the cytoplasm and the nucleus, cytoplasm मतलब nucleus के बाहर का जितना reason है, किसी cell के अंदर वो cytoplasm है, ठीक है, तो cytoplasm और nucleus के बीच में बहुत सारी information, या बहुत सारा material यह send करते हैं, ठीक है, अंदर और बाहर अराम से जा सकता है, कहाँ cell के अंदर है, ER form से network system in the cell, यह एक तरह का network system है, पास करने के लिए network का काम क्या होता है, हमारे घर में network लगा हुए है, घर के बाहर network है, आपके घर में phone system है, wifi system है, यह एक network का काम कर रहा है, जो चीज़ों को इधर से उधर पास कर रहा है, material को, right, चलिए, name and differentiate between two types of endoplasmic reticulum, तो name हमारे पास आगया, यहां से, ER is of two types, rough endoplasmic reticulum and smooth endoplasmic reticulum, दोनों की आपको साथ में लिखना भी है, ओके अब इनके बीच में difference कर दो, difference कम से कम 3 points का कर देजिए, तो पहला तो इनका नाम ही हो गया, दूसरा, R.E.R. की rough surface होती है, इसके ओपर ribosomes होती है, ठीक है, it has ribosomes, ओके, its synthesis proteins, यह protein का synthesis करते हैं, ठीक है, यह होगे इसके main function, next, ऐसी आर में कर दो, it does not have ribosomes, पहले सच से पहले इसका full form लिख देना, smooth endoplasmic reticulum, it does not have ribosomes, इसके ओपर ribosomes नहीं होती हैं, और उसके बाद लिख दीजिए, it produces fats, lipids molecules, उसके अंदर आपने लिखा था, it produces protein, okay, next, इसके अंदर, अगला question है, आपका, okay, next question है, write one function of ribosomes, ribosomes का main function तो बिटफ प्रोटीन सिंथेस का है, यह लिखती जेगा, the main function of ribosome is to manufacture protein in a cell, next, what is membrane biogenesis, membrane biogenesis क्या है, some proteins and liquids, some proteins and lipids molecules help in building the cell membrane during cell division, this process is called membrane biogenesis, right, इसमें यह लास्ट लाइन भी एड़ कर सकते हो, कि इस production of membrane, यह किया जाता है, driven by the endoplasmic reticulum, वैसे इतना एनफ है, some proteins and lipids, वो molecules help करते हैं, in building the cell membrane during the cell division, ठीक है, और इस process को बोला जाता है, membrane biogenesis, next question है, why RER membrane is rough in nature, बताएगे क्यों rough है, तो कि उसके उपर dots हैं, किस चीज की dots हैं, ribosomes की, तो यही लिखेंगे, because it has small particles called ribosomes attached to it, which are the manufacturing site of protein in a cell, thank you, thank you for watching, किसी को कुछ समझ नहीं आया, तो बिलकुल आप comment box में लिखेगा, और इसके अलावा चैनल को subscribe करना है, चैनल को subscribe क्यासे करते हैं, सबको पता है कि उसके लिए आपको red color का subscribe button जो यह उसे दबाना है, और वो हो जाएगा black या grey, तो समझ जाओ, चैनल सब्सक्राइब हो गया, नेक्स्ट वीडियो का notification अपने आप आपके पास आ जाएगा, थैंक यू,